पॉलिवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने फिल्म सुई धागा, मेड इन इंडिया की शूटिंग फिर से शुरू कर दी है। इस फिल्म में उनके साथ हेक्टर वरून धवन है। हाल ही में अनुष्का की कुछ तस्वीरे सामने आई है। दरसल ये तस्वीरे गुरुवार देर रात की है जब वह मुंबई की स्ट्रीट्स पर कुछ सीन शूट कर रहे थे। इस दौरान अनुष्का ने सिंपल फ्लावर प्रिंट साड़ी पहनी हुई थी। उनके एक कंधे पर लगेज बैग दिखाई दे रहा था तो दूसरे कंधे पर वेपस टांगे हुई थी। उन्हें पहचान पाना मुश्किल हो रहा था। वहीं वरुन की बात करें तो उन्होंने चेक्ड शर्ट और ब्लू जीन्स पहना था। इससे पहले फिल्म की शूटिंग घुपाल, मध्य प्रदेश और इसके आसपास के इलापों में हो चुकी है। सुई धागा के डाइरेक्टर शर्ट कटारिया है, जो पहले आयोश्मान खुराना और धुनी पैरनिक स्टार दम लगाके हैशा को डाइरेक्ट कर चुके हैं। शर्ट ने फिल्म की कहानी लिखी है। मनीश शर्मा या श्राज फिल्म्स के बैन तले इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म भारत सरकार द्वारा 2014 में लॉंच किये गए, नेकिन इंडिया केंपेंड पर बेस्ट है। फिल्म में वरुन धवन मौजी और अनुश का शर्मा ममता नाम का किर्दार निभा रहे हैं। इसकी संभावित रिलीज डेट 28 सितंबर 2018 है।